कॉंग्रिस महा सचिफ प्रियंका गांधी वाड़ा ने रोट शो के बाद वाइनाड लोगसभा सीट से नमांकन दाखिल कर दिया है इस दोरान उनके साथ भाई राहूल गांधी, मासोनिया गांधी और कॉंग्रिस अध्याक्ष मलका अर्जुन खड़गे भी मौजूद बहे प्रियंका ने नमांकन से पहले कहा कि जब मैं 17 साल की थी तब मैंने पहली बार पिता के लिए कैंपीन किया था तब से इन 35 साल के दोरान मा भाई के लिए वोट मांगे अब पहली बार खुद के लिए समर्थन मांग रही हूँ प्रियंका गांधी पहली बार चुनाव लड़ रही है भाजपा ने उनके किलाफ नाव्या हरिदास को उतारा है नाव्या हरिदास ने कहा कि हमें जनता से बहुत सकरात्मक प्रतिक्विया मिल वही है हमने तीन दिन पहले रोट शो के साथ अभियान भी शुरू किया था ना केवल भाजपा कारेकरता बलकि यह जनता भी बहुत गर्म जोशी से स्वागत कर रही है उन्होंने कहा कि प्रियंका वाडवा आज अपना अभियान शुरू कर रही है वो अपने परिवार के साथ यहां आई है हमने तीन दिन पहले ही शुरू कर दिया और प्रचार जोरो पर चल रहा है मैं कल 24 अक्टूबर को दोपहर 12 बजे अपना नमांकिन दाखिल करूँगी वहिनाव्या ने प्रियंका के नॉमिनेशन को लेकर कहा कि प्रियंका वाइनाट में साथ दिन रहेंगी लेकिन मैं पूरे पांच साल काम करूँगी बता दे कि लोगसभा चुनाव 24 में राहूल गांधी ने केवल की वाइनाट और यूपी के रायबरेली लोगसभा सीट से जीतासिल की थी बाद में उन्होंने गांधी परवार की पारंपरिक रायबरेली सीट को चुना और वाइनाट छोड़ दी चुनाव आयोग ने 15 अक्टूबर की दुपहर को 13 राजो की 47 स्विधास दभा और लोगसभा की दो सीटो पर उक्चुनाव की घोशना की थी इन्हें केवल की वाइनाट और महराश्रो की नांदेड लोगसभा सी टेश्वा में थी I was saying that it has been 35 years since I have been campaigning for different elections yes this is the first time that I am campaigning for your support for myself का इंगे मुपप्प यंगी वर्षिंग राई पाला तरुन अदप भल्य यां प्रजर न अर्थ कुट विकियाने तक्षे आद्ध माई तान यान इन निंगल देंगों की वेंदी एलिक की वेंदी और तरुन अदप प्रजर न तुमेटन दार and it is a very different feeling I am deeply grateful to Congress President Malikarjan Thargeji for giving me this privilege of being the UDF candidate from Vyanaad and to my family for supporting me and allowing me to be the candidate for Vyanaad it is my honor to represent you if you give me a turn we are getting a very positive response from the public we started the campaign three days back with the roadshow all are getting very excited because it's not only the Bharati Janda Party workers but the other public is also welcoming very warmly yeah she is starting her campaign today I think she came with the family we have already started three days back and the campaigning is going in full-fledged what about your nomination? day after tomorrow I am filing the nomination on 24th 12 pm the झाल झाल झाल